एक गाए गास चरने के लिए एक जंगल में चली गई शाम धलने के करीब थी उसने देखा कि एक बाग उसकी तरफ दबे पाउं बढ़ रहा है वह डर के मारे इधर उधर भागने लगी वह बाग भी उसके पीछे दोडने लगा दोडते हुए गाए को सामने एक तलाब दिखाई दिया घबराई हुई गाए उस तलाब के अंदर गुज गई वह बाग भी उसका पीछा करते हुए तलाब के अंदर गुज गया तब उन्होंने देखा कि वह तलाब बहुत गहरा नहीं था उसमें पानी कम था और वह कीचड से भरा हुआ था उन दोनों के बीच की दूरी काफी कम थी लेकिन अब वह कुछ नहीं कर पा रहे थे वह गाए उस कीचड के अंदर धीरे धीरे थसने लगी वह बाग भी उसके पास होते हुए भी उसे पकड नहीं सका वह भी धीरे धीरे कीचड में अंदर धसने लगा दोनों ही करीब करीब गले तक उस कीचड के अंदर फस गए दोनों हिल भी नहीं पा रहे थे गाई के करीब होने के बावजूद वो बाग उसे पकड नहीं पा रहा था थोड़ी देर बाद गाई ने उस बाग से पूछा क्या तुम्हारा कोई गुरू या मालिक है बाग ने गुराते वे का मैं तो जंगल का राजा हूँ मेरा कोई मालिक नहीं मैं खुद ही जंगल का मालिक हूँ गाई ने कहा लेकिन तुम्हारी उस शक्ती का यहां पर क्या उप्योग है उस बाग ने कहा तुम भी तो फस गई हो और मरने के करीब हो तुम्हारी भी तो हालत मेरे ही जैसी है गाई ने मुस्कराते वे कहा बिलकुल नहीं मेरा मालिक जब शाम को घर आएगा और मुझे वहाँ पर नहीं पाएगा तो वह डूंडते हुए यहां जरूर आएगा और मुझे इस कीचर से निकाल कर अपने घर ले जाएगा तुम्हें कौन ले जाएगा तोड़ी देर में सच में ही एक आदमी वहाँ पर आया और गाय को कीचर से निकाल कर अपने घर ले गया जाते समय गाय और उसका मालिक दोनों एक दूसरी के तरफ कृतक गिताब पूर वक देख रहे थे वे चाहते हुए भी उस बाग को कीचर से नहीं निकाल सकते थे क्योंकि उनकी जान के लिए वह खत्रा था गाय इस कहानी में आईए समझते हैं कि ये चरित्र हमारे जीवन में क्या दर्शाते है गाय समर्पित रिदय का प्रतीक है बाग अहंकारी मन है और मालिक ईश्वर का प्रतीक है कीचर ये संसार है और ये संगर्ष अस्तित्व की लडाई है किसी पर निर्भर नहीं होना अच्छी बात है लेकिन मैं ही सब कुछ हूँ मुझे किसी के सयोग की आवशक्ता नहीं है यही अहंकार है और यही से विनाश का बीजा रोपन हो जाता है ईश्वर से बड़ा इस दुनिया में सच्चा हितैशी कोई नहीं होता क्योंकि वही अनेक रूपों में हमारी रक्षा करता है उमीद करता हूँ कि इस सार को आप बड़े प्यार से बड़े उदार से और समर्पित भावना से लेंगे और इससे जो सीखेंगे वो आपके जीवन को और सरल सहच सर्थन बनाएगा धन्यवाद